अगर आप itr return file करते हैं तो दोस्तों आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है। आपको इस वीडियो से बहुत ही हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में मैंने itr return file करने का पूरा प्रोसेस बताया है। न केवल itr return file करने का फ्रेंड्स, कैसे आप income tax पोर्टल पर अकाउंट बनाइएगा, अपना tds कैसे चेक कीजिएगा, अपना itr return file कैसे कीजिएगा, itr return file करने के बाद ई वेरिफिकेशन होता है तो वो आप कैसे कंप्लीट कीजिएगा, ये प्रॉपर जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर आपको itr return file करनी है तो आपकी जानकारी अधूरी रह जाएगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। Hello Friends, मैं अमरजीत आप सभी को हमारे चैनल a smart help पर स्वागत करता हूं। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं Computer स्क्रीन पर और सबसे पहले देखते हैं कि आप income tax पोर्टल पर अपना अकाउंट कैसे बनाइएगा, क्योंकि बिना अकाउंट क्रिएट किए आप अपना tds ही नहीं चेक कर पाइएगा। तो सबसे पहले आपको income tax पोर्टल पर अपना अकाउंट बनाना होगा।
हम लोग सबसे पहले income tax के वेबसाइट पर चलेंगे।
यहाँ पर फ्रेंड्स
आप जिस ब्राउजर का इस्तेमाल करते होंगे उसको ओपन कर लेना है और गूगल में सर्च करना है income tax. Income tax यहाँ पर देखिए सर्च कीजिएगा तो सबसे ऊपर में ही आ जाएगा income tax dot G O V dot in. आपको इस वेबसाइट पर आ जाना। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आएगा। इसमें फ्रेंड्स सबसे पहले आपको ऊपर में ही यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं जूमिंग करके दिखा देता हूँ, दो ऑप्शन है, एक लॉग का और एक रजिस्टर का। अगर आप कभी भी पहले यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया था तो आप डायरेक्ट यहाँ से लॉग कीजिएगा। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं होगा तो आप फॉरगेट पासवर्ड कर लीजिएगा। लेकिन अगर आप फ्रेश हैं, मतलब कि आपने कभी भी यहाँ पर लॉगिन या रजिस्टर्ड नहीं किया है, तो सबसे पहले आपको रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आपको यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करना होगा। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आप कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पर दो ऑप्शन है, अदर और टैक्स पेयर। तो यहाँ पर टैक्स पेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपसे पैन नंबर मांग रहा है तो आप पैन नंबर डालिएगा। पैन नंबर डालकर आपको वैलिडेट पर क्लिक करना है। वैलिडेट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए एक आपको पॉपअप आ जाएगा, पैन वैलिडेटेड सक्सेसफुली। उसके बाद आप यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि अगर आप इंडिविजुअल टैक्स पेयर है तो आप यस करें, तो यहाँ पर हम लोग यस कर देते हैं और उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आएगा। तो यहाँ पर आपको अपना बेसिक डिटेल्स फिल करना है, जैसे कि आपका पैन नंबर पहले से यहाँ पर फिल रहेगा। उसके बाद यहाँ पर लास्ट नेम डालना है, मिडिल नेम अगर आपका है तो यहाँ पर डाल देना है और फर्स्ट नेम आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद जो भी आपका पैन कार्ड पर डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। कैलेंडर पर क्लिक कीजिएगा और उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लीजिएगा। नीचे में आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है फीमेल है तो वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। रेसिडेंशियल स्टेटस पूछ रहा है, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा रेसिडेंट और उसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ कॉन्टेक्ट डिटेल्स आपसे मांगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला में प्राइमरी Mobile नंबर मांग रहा है, तो यहाँ पर आपको एक अपना Mobile नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए primary mobile number belong to, यहाँ पर पूछ रहा है कि ये जो आप नंबर यहाँ पर डाल रहे हैं ये किसका नंबर है, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर सिस्टर, ब्रदर, फ्रेंड, सेल्फ, मतलब अगर आपका खुद का है तो सेल्फ डाल दीजिएगा, या फिर अगर आप किसी रिलेटिव का है तो यहाँ पर रिलेटिव सेलेक्ट कर दीजिएगा। मतलब कि यहाँ पर जिसका आप नंबर डाल रहे हैं वो यहाँ से रिलेशन भी सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं खुद का डाल रहा हूँ तो यहाँ पर सेल्फ मैं कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर प्राइमरी ईमेल आईडी यहाँ पर आप डाल दीजिएगा और सेम यहाँ पर रिलेशन भी सिलेक्ट करना होगा, तो आप अगर अपना डाल रहे हैं तो सेल्फ कर दीजिएगा। लैंडलाइन को यहाँ पर छोड़ दीजिएगा। उसके बाद पोस्टल एड्रेस में जो आपका आधार पर एड्रेस है फ्रेंड, उस एड्रेस को आप यहाँ पर सही सही फिल कर दीजिएगा। सारा डिटेल्स फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो आपने अभी Mobile नंबर और ईमेल आईडी दिया था उस पर ओटीपी गया होगा। फर्स्ट में यहाँ पर देखिए Mobile ओटीपी लिखा हुआ है, आपने जो Mobile नंबर फिल किया था उस पर ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को इसमें फिल करना है। और नीचे वाला में ईमेल पर ओटीपी गया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करना है। ओटीपी डालने के बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अब अपना डिटेल्स जो आपने फिल किया है उसे सही सही वेरीफाई कर लेना है। अगर आपका कहीं पे मिस्टेक होगा तो एडिट ऑप्शन पर जाकर आप इसे फिर से एडिट कर सकते हैं। अगर आपका सारा डिटेल्स सही है तो नीचे में यहाँ पर देखिए कंफर्म लिखा हुआ है, आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद तो यहाँ पर आप अपना पासवर्ड सेट कर लीजिएगा। पासवर्ड सभी कैरेक्टर को मिलाकर आप रख लीजिएगा फ्रेंड्स, जैसे कि अल्फाबेट, स्मॉल लेटर, डिजिट और स्पेशल कैरेक्टर, सभी को मिलाकर आप पासवर्ड रख लीजिएगा। जो पासवर्ड ऊपर में डालिएगा कंफर्म पासवर्ड में भी सेम पासवर्ड डालना है। और उसके बाद यहाँ पर friend set your personalise message, यहाँ पर नीचे देखिए नोटिस लिखा हुआ है जो आपको इसमें नहीं लिखना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप अपना नाम नहीं लिख सकते हैं, आधार नंबर नहीं लिख सकते हैं, PAN, DL number, bank account, मतलब कि अपना पर्सनल डिटेल्स इसमें कुछ नहीं लिख सकते हैं। नीचे में लिखा हुआ है एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे दिया हुआ है कि जैसे आप लिख सकते हैं I love my family, my pet name is Tommy, मतलब इस प्रकार से वर्ड आप लिख सकते हैं, लेकिन अपना पर्सनल डिटेल्स नहीं लिख सकते हैं, नाम वगैरह भी नहीं लिख पाएंगे आप इसमें। जब भी लिखिएगा तो एरर आ जाएगा। तो आप इस प्रकार से लिख दीजिएगा I love my family और उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक कर दीजिएगा। रजिस्टर्ड पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रजिस्टर्ड सक्सेसफुली यहाँ पर हो चुका है और आपको ईमेल और Mobile नंबर जो आपने दिया था उस पर भी एक सक्सेसफुली का मैसेज चला जाएगा। अब यहाँ पर एक प्रोसेस दिया हुआ है, अब आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपना अकाउंट income tax के वेबसाइट पर रजिस्टर कर सकते हैं।
इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना income tax पोर्टल पर अकाउंट बना लिए होंगे। income tax पोर्टल पर अकाउंट बनाने के बाद अब दूसरा काम आपको करना है कि आपको अपना tds चेक करना है कि आपका tds कितना कटा हुआ है, क्योंकि जब तक आप अपना tds नहीं चेक कीजिएगा तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि आपको itr return file करवानी है या नहीं करवानी है। क्योंकि अगर आप मान लीजिए कि खुद से भी itr return file करते हैं तो वहाँ पर कुछ चार्ज कटते हैं। अगर जितना चार्ज कट रहा है आपको itr return file करने में तो उतना से कम ही आपका tds बना है, तो आपको itr return file करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वहां पर आपको लॉस ही होगा। लेकिन अगर आपको कहीं पर डॉक्यूमेंट देना है कि itr रिटर्न का मुझे डॉक्यूमेंट सबमिट ही करना है, तो वैसे कंडीशन में आप अपना itr रिटर्न फाइल करवा सकते हैं। तो अब हम लोग सीखते हैं कि आप अपना tds कैसे चेक कर पाइएगा कि आपका tds कितना कटा है और आपको अपने अकाउंट में जब itr रिटर्न फाइल कीजिएगा तो कितना पैसा वापस मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं Computer स्क्रीन पर और देखते हैं कि आप, आप अपना tds कैसे चेक कर सकते हैं।
tds खुद से Mobile या सिस्टम के जरिए चेक कर सकते हैं। उसके लिए आपको income tax के पोर्टल पर आ जाना है। जैसा कि आप देख सकते हैं income tax dot G O V dot in इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। तो इस पर आना है और कुछ आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा। आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना है। अगर आपका अकाउंट इस पर नहीं है तो यहाँ से रजिस्टर पर क्लिक करके आप अपना अकाउंट पहले रजिस्टर कर ले। उसमें आपको आधार और पैन से रिलेटेड कुछ अपना पर्सनल डिटेल्स देनी होती है, वो आप दे दीजिएगा, आपका, आपका income tax पर अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपका जो यूजर आईडी होगा वो आपका पैन नंबर होगा या आधार नंबर होगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपने पासवर्ड रखा था अपना अकाउंट रजिस्टर करते समय, वो पासवर्ड को डालकर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आएंगे। ऊपर में ही आपको ई फाइल का ऑप्शन मिलेगा और income tax return पर आपको आना है और साइड में यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है व्यू फॉर्म 26 AS, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद आप, आपका न्यू टैब ओपन होगा। अगर न्यू टैब आपका ओपन नहीं हो रहा है तो आप अपने ब्राउजर के सेटिंग से उसे अलाउ कीजिए और आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है व्यू टैक्स क्रेडिट, मतलब कि यहाँ जो भी आपका टैक्स कटा हुआ है, जो क्रेडिट हुआ है, वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर सबसे ऊपर है असेसमेंट ईयर, आपको जिस असेसमेंट ईयर का tds check करना है उसको सेलेक्ट करना होगा। तो अभी फिलहाल लेटेस्ट 2023-24 चल रहा है तो इसे सेलेक्ट करते हैं। वैसे आपको जिस ईयर का भी देखना है आप देख सकते हैं पिछले ईयर में क्या था। यहाँ पर देख सकते हैं कि 2022-23 लिखा हुआ है असेसमेंट ईयर। अगर आपको ये चेक करना है तो इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्ट लिखा हुआ है तो HTML और टेक्स्ट लिखा हुआ है, तो आपको HTML पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर व्यू एंड डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो नीचे में पेज रिफ्रेश होकर आपका सारा डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जिस जिस कंपनी से आपका tds कटा है वो tds यहाँ पर क्रेडिट किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टोटल पेड अमाउंट क्रेडिट लिखा हुआ है। यहाँ पर जो भी आपका ट्रांजेक्शन हुआ है वो डिटेल्स शो हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पर टोटल टैक्स डिडक्टेड, मतलब कि कितना टैक्स आपका कटा हुआ है tds, वो लिखा हुआ है। तो यहाँ पर जो भी जिस कंपनी के थ्रू डिपॉजिट किया गया है वो डिटेल्स है। और यहाँ पर टोटल tds डिपॉजिट, मतलब कि कंपनी ने कितना काटा और आपके अकाउंट पर कितना जमा किया गया है उसका डिटेल्स है। तो जो इधर होता है फ्रेंड्स, जितना कटता है उतना ही जमा होता है। तो ये अगर आप मैच कराइएगा तो सेम टू सेम आएगा। और जो भी यहाँ से लेकर जितना भी tds आपका कटा हुआ है वो सारा tds आपको आपके अकाउंट में मिलेगा। तो जो भी कैलकुलेट करके आपका tds बनता है उतना पैसा आपके अकाउंट में जमा हो जाता है। तो इस प्रकार से आप अपना tds check कर सकते हैं कि आपका tds कितना है और आपको itr रिटर्न फाइल करनी है या नहीं करना है,
आप यहाँ से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर मेरा 5000 समथिंग हो रहा है तो मैं यहाँ पर itr return file करूँगा। अगर मैंने अच्छा से काम नहीं किया है और मेरा कोई tds कटा ही नहीं है और कटा भी है तो सौ दो सौ रुपये कटा है, तो उसके लिए मैं itr return file नहीं करने जाऊँगा। क्योंकि अगर आप किसी और के थ्रू itr return file करवाते हैं तो पाँच सौ से हज़ार रुपये वो चार्ज ले लेता है। तो आप दो सौ रुपये, सौ रुपये के लिए आप एक हज़ार रुपये चार्ज देकर क्यों अपना itr return file करवाइएगा। इन केस कभी भी आपको अगर ज़रूरत पड़ती है कि मुझे itr return file की कॉपी चाहिए ही, तो वैसे में आप करवा सकते हैं, उसके लिए कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है कि आप नहीं करवा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपना tds पहले ही चेक कर सकते हैं कि आपको itr return file करवानी है या नहीं करवानी है, आपका tds कितना कटा हुआ है, बहुत ही आसानी से आप चेक कर सकते हैं।
अपना tds check करना यहाँ पर सीख गए होंगे फ्रेंड्स। अगर tds आपने चेक कर लिया है तो अब उसके नेक्स्ट स्टेप में आपको itr return file करवानी होती है। तो itr return file करवाने के लिए फ्रेंड्स आप किसी सीए का मदद ले सकते हैं या जनरली पोर्टल भी आते हैं, वहां से भी आप itr return file करवा सकते हैं। फिलहाल मैं अभी डोगमा सॉफ्ट पोर्टल यूज कर रहा हूँ itr return file करने के लिए, जो एक एईपीएस कंपनी प्रोवाइडर है। अगर आप डोगमा सॉफ्ट से ही अपना itr return file करवाना चाहते हैं तो आप डोगमा सॉफ्ट कंपनी से कॉन्टेक्ट करके आप आईडी ले सकते हैं। मैं आईडी नहीं प्रोवाइड करवा रहा हूं, इसलिए मुझसे कांटेक्ट न करें। तो यहाँ पर मैं डोगमा सॉफ्ट पोर्टल का यूज कर रहा हूँ क्योंकि ये मुझे अच्छा इसलिए लगता है फ्रेंड्स कि इसमें कुछ बेसिक डिटेल्स आपको केवल भरनी है, जैसे कि आपका नाम, date of birth, PAN card, mobile number, email ID और बैंक डिटेल्स। केवल सिंपली आपको बेसिक डिटेल्स भर देनी है, बाकी सारा काम डोगमा सॉफ्ट के बैकएंड टीम कर देती है और आपको वहां पर कुछ नहीं करना होता है। जबकि बाकी पोर्टल के थ्रू अगर आप करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा प्रोसेस होता है जो आपकी समझ से बाहर रहेगी, तो वहां से आप नहीं कर पाइएगा। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आपको कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि आप itr return file कैसे कर सकते हैं।
अगर डोगमा पोर्टल आपके पास है तो आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आ रहा होगा। अगर आपके पास नहीं है और अगर आप डोगमा सॉफ्ट पोर्टल से ही itr return file करना चाहते हैं तो आप डोगमा कंपनी से कॉन्टेक्ट करके आईडी ले सकते हैं। itr return file करने से पहले फ्रेंड्स आपके वॉलेट में कुछ पैसे होने चाहिए, जैसे कि आप मेरे वॉलेट में यहाँ पर देख सकते हैं चार सौ बाईस रुपए हैं। आप मिनिमम पाँच सौ रुपए रखिएगा। यहाँ पर जो मैं itr return file करने वाला हूँ तो यहाँ पर तीन सौ पंचानवे मेरा कटेगा, इसलिए मैं चार सौ बाईस ही रखा हूँ। itr return file करने के लिए यहाँ पर देखिए टैक्स लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर फाइल न्यू itr लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आएगा। आपको यहाँ पर कुछ बेसिक डिटेल्स डालनी है जो मैं आपको गाइड कर देता हूँ। यहाँ पर आपको पैन कार्ड डालना है, पैन नंबर जो आपका है वो यहाँ पर डाल दीजिएगा, आधार नंबर यहाँ पर डालना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालिएगा, फादर्स नेम यहाँ पर फर्स्ट नेम मतलब कि आप अपना फर्स्ट नेम डालिएगा और यहाँ पर लास्ट नेम। उसके बाद कस्टमर Mobile नंबर मतलब कि आप अपना अगर खुद से ही कर रहे हैं तो आप अपना Mobile नंबर डाल दीजिएगा। अगर आप किसी और का भी कर रहे हैं तो यहाँ पर कस्टमर का Mobile नंबर डाल दीजिएगा।
उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पर डालना है और यहाँ पर income tax पासवर्ड डालना है इफ अवेलेबल. ये मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आपके पास है तो आप इसमें अपना पासवर्ड डाल दीजिएगा। जैसे कि income tax पोर्टल का ये इंटरफेस होता है और यहाँ पर आप अगर रजिस्टर किए हुए हैं तो आप वहाँ पर पासवर्ड डाल दीजिएगा, जो भी आपका पासवर्ड होगा। यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा फ्रेंड्स, क्योंकि जब तक आप अपना tds चेक नहीं कीजिएगा कि आपका tds कितना कटा हुआ है तो आप itr रिटर्न फाइल कैसे करवाइएगा। जब भी आपको अपना tds चेक करना होगा तो आपको income tax पोर्टल पर अपना अकाउंट बनाना होगा। उसका वीडियो भी आपको चैनल पर मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देखकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और आपको tds चेक करने का भी वीडियो मिल जाएगा कि आप अपना tds कैसे चेक कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आ जाते हैं डोगमा के पोर्टल पर और देखते हैं कि आप itr रिटर्न फाइल कैसे कीजिएगा। तो यहाँ पर जो था पासवर्ड आप डाल दीजिएगा, अगर नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ पर एड्रेस है, तो जो भी आपका आधार पर एड्रेस होगा वो आधार का एड्रेस यहाँ पर डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर बैंक डिटेल्स है, तो बैंक डिटेल्स में यहाँ पर आईएफएससी कोड डालिएगा, बैंक अकाउंट नंबर डालिएगा और अकाउंट का क्या टाइप है, मतलब कि सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट है, ज्वाइंट अकाउंट है या सैलरी अकाउंट है या अदर अकाउंट है, तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पर मेन अकाउंट पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर वही अकाउंट नंबर आप डालिएगा फ्रेंड्स बैंक डिटेल्स जिसमें आपको tds का पैसा रिटर्न लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर main income source of client पूछ रहा है, तो यहाँ पर अगर आपका tds सैलरी अकाउंट से कटा हुआ है तो आप यस कर दीजिएगा। अगर आपका सैलरी अकाउंट से नहीं कटा हुआ है, आप एईपीएस वर्क करते हैं या सैलरी के अलावा कोई और वर्क करते हैं तो यहाँ नो कीजिएगा और उसके बाद यहाँ पर अदर इनकम में यस कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे में पूछ रहा है कि लेस देन 20 लाख टर्नओवर और यहाँ पर है मोर देन 20 लाख टर्नओवर। यहाँ पर पूछ रहा है कि आपका जो सालाना टर्नओवर है वो 20 लाख से कम है या 20 लाख से ज्यादा है। अगर 20 लाख से ज्यादा है तो इस पर क्लिक कीजिएगा, अगर कम है तो इस पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या आपका सालाना इनकम जो है वो 2.5 लाख से ज्यादा है या कम है, तो यहाँ पर अगर ज्यादा है तो हाँ कर दीजिएगा, अगर कम है तो नो कर दीजिएगा। अगर आपको कंफर्म नहीं है तो नॉट श्योर पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन मिल रहा है, तो अभी जो फिलहाल itr रिटर्न फाइल हो रहा है वो यहाँ पर एफ वाई जो 2022-23 लिखा हुआ है और ए वाई 2023-24 लिखा हुआ है, इसका हो रहा है। मतलब कि ये एफ वाई का मतलब हो गया फाइनेंशियल ईयर 2022-23 और यहाँ पर एसेंशियल ईयर 2023-24। तो आपको इस पर टिक मार्क करना है और उसके बाद यहाँ से एक्सेप्ट करना है और यहाँ पर सबमिट कर देना है।
के बाद ओके कर
आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है प्रिंट रिसिप्ट, आप यहाँ से रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद इसे वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दो प्रोसेस में वेरीफाई होगा। यहाँ पर देखिए एक है ई फिलर ऑथेंटिकेशन और एक अपलोड और इम्पोर्ट 26 एएस, मतलब कि यहाँ पर दो स्टेप होगा इसे वेरीफाई करने के लिए। तो हम लोग सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए ऊपर में लिखा हुआ आ गया है कि जो आपका आधार के साथ मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस नंबर पर आपका 6 डिजिट का ओटीपी गया होगा। उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर कर और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। ओटीपी वेरीफाई होने के बाद यहाँ से आपको प्रोसेस पर क्लिक करना है। प्रोसेस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो ये आपको फॉर्म 26 एएस का ऑप्शन मिला हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सिक्स डिजिट का फिर से ओटीपी गया होगा, उस यहाँ से ये ऑटोमेटिकली वेरीफाइड हो जाएगा। यहाँ पर विदाउट ओटीपी फिल किए हुए ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा और यहाँ पर वेरीफाई होने के बाद यहाँ से आपको प्रोसेस कर देना है। प्रोसेस करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि thank you, यहाँ पर ट्रांजेक्शन सक्सेसफुली डन हो गया है और जो भी चार्ज था यहाँ पर तीन सौ पंचानवे रुपए वॉलेट से कट चुके हैं। अब यहाँ से प्रिंट रिसिप्ट करके इसे आप रख लीजिएगा या किसी कस्टमर का है तो इसे प्रिंट आउट निकाल कर उन्हें दे दीजिएगा। अगर इसके रिगार्डिंग आपको कोई इशू आ रहा है तो यहाँ पर देखिए कस्टमर केयर नंबर है, इस नंबर पे आप कॉल करके जो वर्किंग डे है मंडे टू सैटरडे दस बजे के बाद आपका कॉल लगेगा, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके अपने डिटेल्स जो भी आपको पूछना है आप कस्टमर केयर से पूछ सकते हैं। और जो नंबर वहां पर आप दिए हैं उसे ऑन रखिएगा, क्योंकि इनके द्वारा एक बार वेरिफिकेशन के लिए आपके पास कॉल आएगा तो वहां पर जो भी वो आपसे जानकारी लेना चाहते हैं वो वेरीफाई करवा लीजिएगा। उसके बाद आपका सक्सेसफुली itr return file हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से आप अपना itr return file कर सकते हैं।
itr return file करने के बाद फ्रेंड एक लास्ट स्टेप बचता है आईटीआर ई वेरीफाई। आप आईटीआर ई वेरीफाई जब तक नहीं कीजिएगा तो वो पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट नहीं होंगे। तो ई वेरीफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और ये सबसे लास्ट प्रोसेस है और सबसे ज़रूरी प्रोसेस भी है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप कोई स्टेप मिस कर दिए हैं तो वीडियो को फिर से रिपीटेड देख लीजिएगा, क्योंकि आपको अगर प्रॉब्लम हो रही है तो आपने कहीं ना कहीं स्किप कर दिया है, इसलिए आपको समझ में नहीं आ रही है। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं Computer स्क्रीन पर और देखते हैं कि आप आईटीआर ई वेरीफाई कैसे कर सकते हैं।
आईटीआर ई वेरीफाई करने के लिए फ्रेंड्स आपको अपना income tax पोर्टल को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं एक साइड लिखा हुआ है लॉगिन और दूसरी साइड लिखा हुआ है रजिस्टर। अगर आपका income tax पोर्टल पर अकाउंट नहीं है तो आप रजिस्टर करके अपना अकाउंट बना लीजिएगा, उसके बाद लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आ जाएंगे, जो कि आपका itr return file किया हुआ रहेगा उसका डिटेल्स आपको यहाँ पर दिख जाएगा और नीचे में यहाँ पर जो प्रोसेस हो रहा है वो स्टेप बाय स्टेप आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है रिटर्न वेरीफाइड ऑन, मतलब कि अभी मेरा ई वेरिफिकेशन पेंडिंग है इसलिए यहाँ पर शो हो रहा है। मैं जैसे ही ई वेरीफाई कंप्लीट कर दूंगा ये जो प्रोसेस स्टेटस है ये चेंज होकर आगे की ओर बढ़ जाएगा। तो आपको आईटीआर ई वेरिफिकेशन करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं ई फाइल लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आना है income tax return. उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है ई वेरीफाई रिटर्न, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका एक पेंडिंग पड़ा हुआ है ई वेरिफिकेशन के लिए। तो साइड में यहाँ पर लिखा हुआ है ई वेरीफाई, आपको इस पर क्लिक कर देना है। ई वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ आपसे सवाल पूछ रहे हैं और इसमें आपको कुछ ऑप्शन सिलेक्ट करना है। How do you want to e verify your return, यहाँ पर पूछ रहा है कि आप ई वेरीफाई रिटर्न को कैसे वेरीफाई करना चाहते हैं। यहाँ पर है ओटीपी Mobile नंबर रजिस्टर्ड, तो आपको इस पर क्लिक करना है। ओटीपी के थ्रू आप वेरीफाई कीजिएगा। और अगर आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन एक सेलेक्ट कर लिए तो नीचे कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना है। और यहाँ पर नीचे में एक है कि I have already an electronic verification code या फिर I already have OTP, तो इसमें से मेरे पास कुछ नहीं है तो इन सब पर कोई मार्क नहीं करूंगा, बस यहाँ पर कर दूंगा कि मैं Mobile ओटीपी के थ्रू इसे वेरीफाई करना चाहता हूँ। उसके बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और उसके बाद जनरेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। जनरेट आधार ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका पेज लोडिंग होगा, आपको वेट कर लेना है। उसके बाद आपका आधार में जो रजिस्टर्ड Mobile नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। वैलिडेट पर क्लिक करने के बाद पेज आपका फिर से लोडिंग लेगा और आपको वेट करना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रिटर्न ई वेरीफाइड सक्सेसफुली हमारा हो चुका है। तो बहुत ही आसानी से आप खुद से भी ई वेरीफाई कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि आपसे नहीं होगा, बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। और यहाँ पर itr रिटर्न जो कम्प्लीटली सक्सेसफुली आपका ई वेरीफाई हो गया है उसका एक मेल भी आपको मिल जाएगा जो आपका रजिस्टर्ड मेल आईडी है उस पर। साथ ही यहाँ पर डाउनलोड रिटर्न का जो रिसिप्ट है वो कर सकते हैं, एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट गो टू डैशबोर्ड पर जा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपना ई वेरीफाई रिटर्न बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको गो टू डैशबोर्ड पर जाकर दिखा देता हूँ कि जो हमारा प्रोसेस स्टेप था वो आगे की ओर पुश हुआ या नहीं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ये ग्रीन का टिक मार्क था वो केवल एक ऑप्शन पर था, रिटर्न फाइल्ड ऑन, और मुझे रिटर्न वेरीफाई ऑन का ऑप्शन दे रहा था। जैसे ही मैंने ई वेरीफाई रिटर्न कर दिया उसके बाद यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी ग्रीन टिक आ गया है। अब यहाँ पर रिटर्निंग प्रोसेसिंग है और प्रोसेसिंग कंप्लीशन है। तो यहाँ पर जो आगे का प्रोसेस है ये ऑटोमेटिक अब itr जो टीम होती है उन लोग करके आपका जो tds का पैसा कटा हुआ है वो आपके अकाउंट में सक्सेसफुली क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से बहुत ही आसानी के साथ आप अपना itr ई वेरिफिकेशन खुद से ही घर बैठे कर सकते हैं। अगर आपके पास सिस्टम नहीं है तो ये नहीं है कि आप नहीं कर पाइएगा, आप सेम प्रोसेस को अपने Mobile के क्रोम ब्राउजर में फॉलो कीजिएगा, वहां से भी आप कर सकते हैं।
itr ई वेरीफाई करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप पूरी तरह से सीख चुके होंगे कि itr return फाइल करने का जो भी प्रोसेस होता है आप उसे कैसे कंप्लीट कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियोज का अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद।